आप मेरे साथ देखें बस बोर्ड पे उसको। अरे हो गया भाई, क्यों व्यर्थ चिंता करते हो, अभी करके दे रहे हैं। आओ बच्चों बड़े ध्यान से सुनो। दो सैंपल हैं, x one two x sixteen का डिस्ट्रीब्यूशन अलग है, y one two y eight का डिस्ट्रीब्यूशन अलग है। Assume that two random sample independent. If you are looking for a confidence interval from mu on the this 8x bar plus y bar, where x bar is this and y bar is this. There is a 90% confidence interval mu length less than 0.1, वो सब mu की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो length greater than 0.3, length की बात कर रहे हैं, वो निकाल लेंगे लेंथ भी, पर फिलहाल बात किसकी हो रही है? Looking for a confidence interval statistics 8x bar plus, okay, please see here on the board. Everyone please see. First we have to find the distribution that x size follows which distribution? 4 mu comma where I vary from 1 to, अरे यही है, तो यहां से x बार का डिस्ट्रीब्यूशन क्या आएगा? 4 म्यू ही रहेगा, variance of x by n आएगा ना, थैंक यू, यही आएगा पक्का बच्चों। Y बार का डिस्ट्रीब्यूशन x I, y I क्या था बेटा? नॉर्मल म्यू कॉमा 1, और i कहां से कहां तक? 1 टू 8, तो y बार का distribution correct. Okay, now we have a z is a random variable which is 8x bar plus y bar. Now what is expectation of z? 8 time expectation of x bar plus expectation of y bar, correct है बेटा, which is 4 mu plus mu, कितना हो गया mu? Variance of z क्या हुआ? नहीं नहीं, अठारह चौसठ बेटा, क्या हो गया? 64 variance of x bar plus variance of y bar. Independent बोल रहा है ना वो,
Four into one by four.
64 into variance of x bar 1 by 16
One by six plus one by eight.
plus सोलह चौक चौसठ, चार कर दो ना इसको, तैंतीस बटे आठ आ गया। अच्छा ये z का डिस्ट्रीब्यूशन आया है, z बार का नहीं आया अभी। ज-, और जबकि ये कॉन्फिडेंस इंटरवल बेटा मीन का निकलता है, किसका निकलता है? First we to find the distribution of z bar. तो z bar follows normal distribution, expectation of z comma variance of z by n आएगा कि नहीं आएगा? नहीं, क्लियर नहीं बात ये। तो what is expectation of z? 30, variance of z बाय, ओहो कुछ गड़बड़ किया क्या मैंने?
Sir thirty three mu आएगा।
अच्छा हाँ सॉरी म्यू, अच्छा, और ये थर्टी थ्री बाय एट और एन, एन क्या लिखा जाएगा? सिक्सटीन प्लस एट ही लिखना पड़ेगा बेटा हमें तो, और कुछ आ रहा ही नहीं है। कितना हो गया? ट्वेंटी फोर, यही आया। अब क्या मांग रहा है? कॉन्फिडेंस इंटरवल। अब बोर्ड पे देखो, अम, mu belongs to Z bar plus minus Z alpha by two sigma Z upon root N, यही आएगा बेटा। अरे यही तो था फॉर्मूला। तो जेड बार कितना हुआ हमारा? सैंपल से निकालेंगे ना जेड बार तो, और जेड अल्फा बाय टू कितना परसेंट? नाइन्टी परसेंट निकालना ना, one point six four four eight nine. Sigma Z कितना है हमारा? ये सारी वैल्यू है ना थर्टी थ्री अपॉन और ये ट्वेंटी फोर जो सॉल्व करके आया। हाँ जी बेटा, अपॉन रूट एन तो रूट एन से कट जाएगा ना, नहीं तो सिग्मा अपॉन रूट एन तो होता ही है फॉर्मूले में, इसमें क्या सोचना था? नहीं नहीं बेटा कुछ गड़बड़ किया मैंने। जेड बार का डिस्ट्रीब्यूशन ले लिया तो जेड बार क्या होता है formula? Z bar minus mu Z upon sigma upon root N होता है ना बेटा। तो रूट एन तो वहीं पे ले लिया, तो इसको यहाँ लेने की जरूरत नहीं थी मेरे ख्याल में, है ना, यहाँ जरूरत नहीं थी, गड़बड़ कर दी।
हाँ सर यहाँ नहीं है।
तो sigma Z upon root N, तो सिग्मा जेड तो निकाल चुके ना हम, अब निकालना पड़ेगा बेटा इसको इंटरवल। तो बताओ जो भी वैल्यू आई, जेड बार तो हो गया eight x bar plus y bar upon thirty three, yes not?
Yes sir.
अरे जेड बार तो यही होगा ना, eight x bar plus y bar upon thirty three plus minus one point six four four eight nine, ठीक है। अब sigma Z upon root N की वैल्यू चेक कर लो कि क्या आ रही है, आ रही कि नहीं आ रही। पहले तो I am close to the answer भाई, कुछ तो थोड़ी बहुत कैलकुलेशन तो आप भी करोगे। नाइन्टी परसेंट मतलब मैंने पाँच पाँच परसेंट छोड़ा ना, तो पाँच परसेंट पे one point six four four eight nine आता है, जो कि आपका वन पॉइंट सिक्स फोर फाइव लिखा है उसने।
तो इसका मतलब वन बाई टू।
देखो यही आ रहा है ना, देख लो जरा एक बार बस। Thirty three by eight upon कितना बेटा, सोलह आठ चौबीस ना, तो चौबीस इंटू आठ, देख लो कटेगा नहीं कटेगा उससे।
एन थर्टी थ्री
पता नहीं, देखो क्या होगा भाई, मेरे पास क्या आंसर है। सो, मेरे पास तो ये आ रहा है one upon thirty three into eight, one upon thirty three into eight ही आ रहा है बेटा।
उल्टा आ रहा है
अच्छा वो सॉरी, वो पहले वाले पार्ट के लिए, sorry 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 sorry, one upon thirty three into eight ही आ रहा है बेटा। हाँ सही कह रहे हो आप, एक मिनट रुक जाओ। सिग्मा अपॉन रूट एन लिखा ना, थर्टी थ्री बाई एट था वो, तो थर्टी थ्री इंटू एट हो गया वो, बस यही आ रहा है बेटा ये तो answer. Eight x bar plus y bar upon thirty three plus minus one point six four five under root one upon thirty three into eight, ठीक यही आ रहा है बेटा। चेक कर लेना प्लीज़ कैलकुलेशन थोड़ी सी, तो यही आंसर आएगा। ठीक है, अब रुको दूसरे पार्ट बताता हूँ। लेंथ, लेंथ क्या होता है, लेंथ क्या होती है, लेंथ का formula, length is equal to twice Z one point six four five upon two root sixty six. क्या आंसर आया, कोई बच्चा कैलकुलेटर से बता देगा इसको? Five upon two root sixty six, बोलो।
Point two zero three.
Point two zero three, are sure? तो लेंथ इज लेस देन वन, गलत है ना, तो ग्रेटर देन पॉइंट थ्री ये ठीक है ना? अरे बोलो बेटा, लेंथ जो है लेस देन पॉइंट वन नहीं है, पॉइंट टू जीरो थ्री आशीष कह रहा है, तो उस हिसाब से लेंथ जो है ग्रेटर देन पॉइंट थ्री है। अब लास्ट पार्ट बचा अपना, D part, mu belongs to ninety percent, D part. एक बात आशीष देख, ये नाइन्टी परसेंट कॉन्फिडेंस इंटरवल है, दोनों तरफ कितना कितना छोड़ा, पांच पांच। क्या तेरा म्यू हमेशा इस इंटरवल में बिलोंग करे ऐसा जरूरी है? नहीं ना। कहते हैं mu always belongs to ninety percent C I, no this is wrong, it may fall in the rejection region also.
बी सी करेक्ट है बेटा। फिर वो चेक करो बेटा, फिर इसमें म्यू की वैल्यू जो निकाली ना पॉइंट टू जीरो थ्री, उसको चेक कर लो बस एक बार। बी ही करेक्ट ऑप्शन आ रहा है, सी नहीं आ रहा। फिर फिर सी में गलती है फिर, हाँ तभी आंसर तो परेशान हो रहा है। फिर तो फिर ये भी गलत हो जाएगा कि मैं तो इसी के हिसाब से किया है इसको, फिर चेक करना पड़ेगा। <laughs> फिर ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है ना। हम इसको ठीक मान के चल रहे थे तो मतलब मैच नहीं कर रहा था, तो उसका मतलब ये गलत ही है। मेरे पास आंसर है B is the correct option.
हाँ सर हमारा बी भी कहाँ से ही आ रहा है? पॉइंट थ्री ना पॉइंट थ्री आ रही है।
हाँ, तो इसके हिसाब से गलत आ रहा है ना सारा। हाँ सही कह रहे हैं, हाँ
हाँ तो हमारा तो बी गलत ही आ रहा था।
हाँ, तो भाई इसके हिसाब से तो गलत ही आएगा सारा। पर, पर वैसे समझ गए फॉर्मूला कि नहीं समझ गए बेटा? Z alpha by two sigma upon root N होता है लेंथ, ये फॉर्मूला है बेटा। अगर वो नाइन्टी परसेंट बोल रहा है तो यहाँ पाँच परसेंट आ जाएगा बेटा। कैलकुलेशन का पार्ट देख लेना बस एक बार, ठीक है। जो इसने मेहनत कराई ना एट, पहले तो जेड का डिस्ट्रीब्यूशन निकलवाया, फिर जेड के बच्चा यहीं से करना क्वेश्चन शुरू करता है, गलती यहाँ फंसता है बच्चा, जबकि मीन का कॉन्फिडेंस इंटरवल में किसका मांगा है, तो जेड बार चाहिए अपने को, तो ये कैच है बस, यहाँ बच्चा अटक जाता है। नहीं म्यू तो लिखा है पर बच्चा ना एक्स बार, क्योंकि एट में भी एक्स बार है, वहाँ भी वाई बार है, तो जो भी जेड मानता है ना उसको जेड सोच लेता है कि जेड बार आ गया, यहाँ गलती कर देता है बस।